करौंदे की सुपर टेस्टी तीखी खट्टी चटपटी चटनी देखकर तो सभी का मन करता है इसे खाने का, और क्यों ना हो, ये होती ही है इतनी स्वादिष्ट। तो चलिए फटाफट इस चटनी को बनाते हैं। नमस्कार, nishamadhurima डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ करौंदे की खट्टी तीखी इंस्टेंट चटनी बनाने की एकदम टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, बारिश का मौसम शुरू हो गया है। इन दिनों मार्केट में बहुत अच्छे करौंदे मिलना शुरू हो गए हैं। इन दिनों सभी करौंदे की नई नई रेसिपीज़ बना रहे हैं। अगर आप करौंदे का स्वादिष्ट अचार बनाना चाहते हैं तो इसका वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। इसी के साथ हमने करौंदे का मीठा अचार बनाया है। अगर आप इन दोनों अचार की रेसिपीज़ को देखना चाहते हैं तो इसका लिंक हम ऊपर आई बटन में दे रहे हैं। यहाँ क्लिक करके आप इन दोनों अचार की रेसिपीज़ को देख सकते हैं। तो चलिए स्वाद के सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और बनाते हैं हमारी आज की रेसिपी खट्टी चटपटी तीखी karonde ki chutney. karonde ki chutney बनाने के लिए हमने डेढ़ सौ ग्राम फ्रेश करौंदे ले लिए हैं। इन्हें साफ पानी से धोकर सुखा कर रख लिया है। चटनी बनाने से पहले करौंदे में ये जो डंठल होती है, ये डंठल हम हटा देंगे और इसे बाउल में डालेंगे। इसी तरह से सारे करौंदे के डंठल हटाकर हम इसे बाउल में डाल देंगे। हमने सारे करौंदे के डंठल हटा दी हैं। इन्हें अभी हम कट करेंगे। एक करौंदे के दो टुकड़े हम करेंगे और इनमें जो बीज है वो बीज को हटा देंगे। इसे भी हम एक बाउल में रख देंगे। इसी तरह से फटाफट सारे करौंदे काट कर इनके बीज हटा देंगे हम। सारे करौंदे हमने काट कर बीज निकाल कर तैयार कर लिए हैं। अब ये चटनी बनाने के लिए रेडी है। हमने एक मिक्सी का जार ले लिया है, इसमें करौंदे ऐड कर देंगे। चटनी को टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। इसमें दो लहसुन की कलियां ऐड करेंगे, पाँच से छः कड़ी पत्ता ऐड कर देंगे। इसमें हम दो हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च को दो टुकड़ों में कट कर देंगे। अगर आपको थोड़ी तीखी चटनी पसंद हो तो आप मिर्ची बढ़ा सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। लगभग पाँच से छः बड़े चम्मच हरा धनिया हमने ले लिया है। साफ पानी से धोकर हमने काट कर रख लिया था। आधा छोटा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे, एक चौथाई छोटा चम्मच काला नमक ऐड करेंगे। अगर आपको पसंद ना हो तो आप काला नमक स्किप कर सकते हैं, लेकिन इसे डालने से चटनी बहुत टेस्टी बनती है। एक छोटा चम्मच चीनी ऐड करेंगे। इसकी जगह आप गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। इससे चटनी का खट्टा टेस्ट थोड़ा बैलेंस हो जाता है। इससे चटनी मीठी नहीं होती है। अगर आपको पसंद ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अभी हम इसे पीस लेंगे। अगर आपको आवश्यकता हो तो आप दो चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम इसे बिना पानी के ही पीसेंगे। चटनी पीस चुकी है, इसे चेक करेंगे। देखिए बहुत स्मूथ ये पीसी है। इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तीखी खट्टी चटपटी karonde ki chutney बनकर रेडी है। इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। देखिए बहुत ही अच्छी ये चटनी बनी है। लीजिए बनके तैयार है करौंदे की खट्टी तीखी चटनी। इसे आप किसी भी स्नैक्स के साथ यूज़ कर सकते हैं।
इस चटनी को आप पूरे छः से सात दिनों तक फ्रिज में रखकर यूज़ कर सकते हैं। इस चटनी को आप ज़रूर बनाकर देखिए और आपकी चटनी कैसे बनी है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। हमें बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ना। अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इस टेस्टी रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह से स्वादिष्ट रेसिपीज़ और यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। बिल्कुल फ्री होता है सब्सक्राइब करना। और साथ में जो बेल का बटन दिया है इसे भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल पाए। आप हमारे वीडियोस को हमारी वेबसाइट nishamadhurima dot com पर विजिट करके भी देख सकते हैं। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, आप हमारे Facebook page nishamadhurima recipes को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इसका लिंक शेयर ज़रूर कीजिए। इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।